हलो फ्रेंड्स वेलकम टू रसोई घर तो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे मूंकी दाल की मसाला बड़ी यह मूंकी दाल की बड़ी इस बड़ी की सब्ची खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है तो यदि आपको बड़ी की रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को करना ना भूले वीडियो को लाइक और शेयर करें तो देख लेते हैं बड़ी को कैसे बनाएंगे तो इसे बनाने के लिए यहां पर मैंने एक कट्टोरी बीना चिलके वाली मूंकी दाल ली है और इसे मैंने साब पानी से दो के पान से 6 घंटे के लिए भीगो के रखावा अब में इसका सारा पानों निकाल दिया है । अब हम एक मिक्सिजार में डालको ढालके दरदरा पीषेशट लेंगे तो हम इसमें पानी बिल्कुल भी एड्मा आदा इस तरह से पश्डा। बना लिया है तो दरदरा पश्ड यद' हम बनाये तो बड़ी से अच्छी बनकर तयार होगी तो अब मैं इसमें मसाले एट करूंगी तो यहां पर में ले रही हूं आधी चमश से थोड़ा सा ज्यादा नमक आप अपने स्वाधनुसा ले ले एक चमश में ले रही हूं कुटी भी लाल मिर्च का पाउडर यदि आपके पास नहीं हो तो आप नॉर्मल लाल म मिर्च डालेंगे तो बड़ी का टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा साती में में डाल रही हूं थोड़ा सा धनिया पाउडर तो हमें इसमें हल्दी की जुरत नहीं है तो यदि आप इसे और मसाले वाली बनाना चाहते हैं तो आप इसमें हरी मिर्च और अध्रक का पेस्ट भी डाल सकते हैं बारिक कटीवी धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं तो इन सब को हम थोड़ा सा मिक्स कर देंगे फेट लेंगे ताकि दाल थोड़ी सी फूल जाए तो हम इसमें एक पींचे हिंग भी डाल देती हूं हिंग से बड़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा तो अच्छा से मिक्स कर लेंगे फेट लेंगे हम इसे थोड़ा तो इस तरह से करने से हमारी बड़ी बहुती अच्छी बनेगी तो देखें दाल थोड़ी से फूल चुकी है तो यह बड़ी बनाने के लिए बिल्कुल रेड़ी है तो अब मैंने यहां पर एक पॉली बेग लिया है तो यदि आप चाहें तो मेहंदी बनाने का कोण भी ले सकते हैं बड़ी तोड़ने के लिए और अब मैंने एक थाली ल लेते हैं यहां से तो हमें ज्यादा वड़ा इसमें छेद नहीं करना है के जीन से थोड़ा सा काट लेंगे हम छोटी शोटी बड़ी बना के तयार करेंगे दो याँ कि तो अब तेल लगी इसाली में थोड़ी थोड़ी बड़ी निकालते जाएंगे तो हम साइज में थोड़ी छोटी ही रखेंगे तो सुखने में भी आसानी होगी और सबजी में भी अच्छी लगीगे तो इस तरह से थाली पे बनाने में बड़ी आसानी से निकल जाती है तो इसी तरह से हम सारी बड़िया बना के तैयार कर लेंगे तो फ्रेंट्स बहुती आसानी से बनाना और इसकी सबजी खाने में बहुती टेस्टी लग दी है यदि आप इसकी सबजी की रेशिपी देखना चाते हैं तो मुझे कमेंट करके बताईए में बहुत ही जल्दी इसकी रेशिपी डालूँगे अपनी चेनल पर तो देखे फ्रेंड्स सारी बड़ी हमें निकाल ली है तो अब हम इसे धूप में रख देंगे इसे हमें धूप में ही सुकाना होगा तो करीब से सुकने में दो दिन का समय लगेगा तो यह देखे फ्रेंड्स बड़ी हमारी बहुत अच्छी से सूख चुकी है और बड़ी आसानी से निकल गई है क्योंकि हमने इसे थाली में बनाया है और थाली में भी हमने तेल लगा के रखावा था तो इस बड़ी को आप स्टोर करके कई दिनों तक रख सकते हैं और जब